नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इन्फोसिस स्टॉक की। अगर हम लोग आज की यहाँ पे गिरावट देखें तो लगभग एक सौ तीस रुपए की गिरावट के साथ स्टॉक क्लोजिंग हुआ, यानी कि ऑलमोस्ट साढ़े नौ दस परसेंट की गिरावट थी। अगर हम लोग स्टॉक का आज का जो है इस दिन का यहाँ पे आज के दिन का यहाँ पे चार्ट पैटर्न देखें तो लगभग स्टॉक गैप डाउन के साथ खुला। दिन के दौरान स्टॉक लगभग 11% से भी नीचे जाते हुए हमें देखने को मिला। उसके बाद थोड़ी सी यहाँ पे जो है हल्की फुल्की यहाँ पे जो है रिकवरी आई। फॉर्चुनेटली स्टॉक उसके लेवल के नीचे नहीं गिरा, ये एक अच्छी बात है। लेकिन अगर हम लोग देखें तो इस टाइप के बड़ी आईटी कंपनी में इतनी बड़ी गिरावट होना डेफिनेटली यहाँ पे बहुत शॉकिंग चीज है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग दो इंपॉर्टेंट मुद्दों पे बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल रहेगी इस स्टॉक की न्यूज, क्यों ये स्टॉक गिरा, और सेकंड पॉइंट की बात करेंगे कि टेक्निकल लेवल्स पे जानेंगे क्या इंपॉर्टेंट लेवल इस स्टॉक के लिए नजर आ रहे हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने the investment Guru channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, इसी के साथ बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग न्यूज की बात कर ले तो यहाँ पे जो इन्फोसिस ने इसके क्वार्टर फोर के नतीजे यहाँ पे डिक्लेयर किए थे, तो ऑलरेडी वो जो नतीजे थे, जो एक्सपेक्टेशन था मार्केट का, उसको मीट नहीं कर पाए। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज देखिए, जो एडीआर है, जो यूएस में इनके स्टॉक लिस्ट होते हैं, American depository receipt AD, Infosys ADR, तो वो लगभग लगभग यहाँ पे जो है टेन परसेंट से टूटा था अगर हम लोग फ्राइडे की बात करें यूएस मार्केट की। तो ये सबसे बड़ा ट्रिगर पॉइंट था। यहाँ पे क्लियर कट यहाँ पे ऑलरेडी उससे अंदाजा लग गया था कि इन्फोसिस यहाँ पे रेड में क्लोज होगा और यहाँ पे लगभग उसी लेवल के आसपास तक टूटा स्टॉक, और लगभग यहाँ पे हमारे मार्केट में देखें तो लगभग 9.34% के आसपास की गिरावट के साथ स्टॉक में क्लोजिंग दिया है। अगर हम लोग स्टॉक का टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम लोग 15 मिनट के चार्ट पैटर्न पे आ चुके हैं। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो ये आज का दिन है, ये पूरा जो चार्ट देख रहे हैं ये 15 मिनट का आज का कैंडलस्टिक चार्ट है। और अगर हम लोग लास्ट सेशन देखें तो वहां से सीधा सीधा यहाँ पे जो है स्टॉक लगभग 9 टू 10% गिरावट के साथ ही ओपन हुआ, कारोबार शुरू किया। और उसके बाद देखें तो बहुत ज्यादा इस लेवल में पैनिक सेलिंग आई, वहां पे स्टॉक 11% से भी जाते नीचे जाते हुए आज हमें देखने को मिला। उसके बाद थोड़ी रिकवरी आई, फिर भी अगर हम लोग क्लोजिंग देखें तो लगभग 9 से 10% के बीच में गिरावट के साथ ही स्टॉक में यहाँ पे क्लोजिंग दी है। अगर हम लोग कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न को एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न पे देखें तो यहाँ पे आप एक चीज हाईलाइट करोगे, मैं यहाँ पे आपको जो है ड्रॉ करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे स्पेसिफिकली स्टॉक पिछले अप्रैल मिड से, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये है 2022, मिड, और अगर हम लोग अभी बात करें तो अप्रैल के 2023 में आ चुका है। तो लगभग पिछले एक साल से स्टॉक बहुत ही सीमित जो है दायरे में कारोबार कर रहा है। इसकी लो की बात करें तो लो निकल के आता है तेरह सौ साठ रुपए के आसपास का, हाई की बात करें तो लगभग ये निकल के आता है सोलह सौ पचास रुपए के आसपास का। तो इस लेवल में यहाँ पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था। सपोर्ट अगर हम लोग देखें तो तेरह सौ साठ रुपए पे था, रेजिस्टेंस की बात करें तो था सोलह सौ पचास रुपए पे। यहाँ पे अगर आप एक चीज नोटिस करो तो मल्टीपल टाइम्स इसी रेंज को तेरह सौ साठ के रेंज को स्टॉक ने टेस्ट किया, लेकिन इसके नीचे नहीं गिरा। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे भी खराब रिजल्ट आए थे, लेकिन उसके बाद भी स्टॉक ने सस्टेन किया। लेकिन जिस हिसाब से गिरावट हुई तो ये इन्फी एडीआर में जो गिरावट हुई है, यूएस में जो स्टॉक लिस्ट है उसमें लगभग दस परसेंट के आसपास की गिरावट फ्राइडे सेशन में थी। तो उसकी वजह से क्लियर कट स्टॉक ने जो है ये इसका जो पहले का सपोर्ट था तो उसको क्लियरली तोड़ के स्टॉक अभी जो है नीचे के लेवल में ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग स्टॉक के कुछ इंपॉर्टेंट जो है इंडिकेटर्स की बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल आरएसआई अगर आप देखोगे तो ड्रास्टिकली डाउन हो चुका है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आरएसआई लगभग इसका निकल के आता था ऑलमोस्ट 50 के ऊपर, लेकिन अभी की बात करें तो ये 24.99 यानी कि 25 पहुँच चुका है। तो आरएसआई जिस सबसे 10% आज गिरावट हुई तो क्लियर कट यहाँ पे हम लोग यहाँ पे भी जो है डाउनफॉल देख सकते हैं आरएसआई में। अगर हम लोग एमएससीडी की बात करें तो जो आज यहाँ पे स्टॉक में गिरावट हुई है तो इसका यहाँ पे क्लियर कट हम लोग जो है एक निगेटिव डाइवर्जन बनते हुए एमएससीडी चार्ट पे देख सकते हैं। अगर हम लोग बोलिंजर बैंड की भी बात करें तो यहाँ पे क्लियर कट हम लोग देख सकते हैं बोलिंजर का जो है अपर लेयर जो निकल के आता है सोलह सौ अड़सठ के आसपास निकल के आता है। लोअर की बात करें तो तेरह सौ चौबीस, आज की बात करें तो ये उससे भी सौ रुपए नीचे है। तो बोलिंजर बैंड को बुरी तरीके से तोड़ के स्टॉक करंट लेवल पे जो है बहुत नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग स्टॉक के इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज की बात करें तो करंटली स्टॉक इसके तीनों इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज जो आप हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो स्पेसिफिकली अगर हम लोग बात करें तो येलो लाइन जो है वो 50 दिन का मूविंग एवरेज है, ब्लैक लाइन 200 दिन का और जो रेड लाइन है 100 दिन का। तो तीनों इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज के नीचे करंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जो कि एक बहुत ही जो है स्टॉक के लिए खराब बात निकल के आ रही है। अगर हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल बात करें कि अभी Infosys में क्या करना चाहिए, स्टॉक से निकल जाना चाहिए, स्टॉक को पूरी तरीके से एग्जिट करना चाहिए, जो यहाँ पे लॉस हुआ है वो बुक करके निकल जाना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे इस टाइप की चीजें करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Infosys जो है वो एक बहुत बड़ी कंपनी है। यहाँ पे आईटी इंडियन जायंट है अगर हम लोग बात करें तो, और one of the biggest valuation है आईटी में। अगर हम लोग टीसीएस की बात की बात करें तो एक अच्छा खासा वैल्यूएशन वाला कंपनी है और स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट है। तो ओवरऑल इसमें डरने की जरूरत नहीं है। जिस जब इस टाइप के मौके आते हैं तो वहाँ पे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी एसआईपी की तरह यहाँ पे ऐड करते रहना चाहिए। पर्सनली मैं वो करता हूँ, जब भी अच्छे क्वालिटी के स्टॉक नीचे गिरे हुए मिलते हैं तो उस टाइम में आप थोड़ी थोड़ी खरीदारी कर सकते हैं और अपना पोर्टफोलियो धीरे धीरे इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे एग्जिट नहीं करना है, यहाँ पे वेट एंड वॉच करना है। कुछ यहाँ पे दिन या वीक्स देने होंगे स्टॉक को, लेकिन डेफिनेटली स्टॉक यहाँ से रिकवर करेगा। तो यहाँ पे लॉस बुक करके नहीं निकलना है, अच्छी कंपनी, स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो दोस्तों ये था मेरा पर्सनल एनालिसिस। डेफिनेटली आप आपका खुद का एनालिसिस जरूर कीजिए और उसके बाद ही स्टॉक में एंट्री एग्जिट के बारे में सोचिए। अल्सो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए, क्योंकि आपका हर एक लाइक यहाँ पे जो है मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ाता है, एज वेल एज ये वीडियो बहुत सारे अलग-अलग दर्शकों तक पहुँचते हैं अगर आप यहाँ पे लाइक करते हो तो। तो that's all for this video, thanks for watching this video. किसी आपको कमेंट होगी या फिर कोई सुझाव होगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। किसी दूसरे स्टॉक पे इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो that's all for this video, thanks for watching this video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.